चलिए फ्रेंड्स आज फ्रूट बास्केट बनाते हैं मैं इसे प्लास्टिक की एक चोटी सी टोकरी से बना रही हूँ इसे सबसे पहले हम चारो तरफ से टेप से ढग देंगे अच्छे से सील कर लेंगे चारो तरफ से पैक करेंगे हम इसे ये देखिए हमने सब तरफ से पैक कर दिया है अब सिमेंट का मिक्स्चर बनाते हैं इसमें रेट डाल दिया और पानी डाल कर एक स्मूथ गोल तयार करेंगे देखिए पेश्ट हमारा बनकर तयार है अब हम इस मिक्स्चर को टोकरी में डालेंगे रिक्वाइर सेप का एक डबबा लेकर हम इसमें वेट के साथ फिक्स कर देंगे और 24 घंटे के लिए छोड़ देंगे सूखने के लिए ये सूख चुका है चलिए वेट हटा लेते हैं और डबबे को निकालते हैं डबा निकल चुका है अब हम टेप को निकालेंगे चारो तरफ जो हमने टेप लगाया है उसे हम निकाल लेंगे आराम से निकालेंगे ये निकल चुका है अब हम टोकरी को कट करके हम निकालेंगे आराम से निकालेंगे कहीं तूटे ना ये देखिए कितना सुन्दर कार्वि बनके आया है, बहुत ही सुन्दर लग रहा है, आप भी देख पा रहे होंगे, ये बहुत सुन्दर बना है, इसे हम ब्लैक कलर से पहले पेंट कर लेंगे, आप चाहे तो अपने पसंद का कोई सा भी कलर यूज़ कर सकते हैं, ये देखिए इस तरीके से मैंने चारो तरफ कलर कर लिया है, अब मैं इसके उपर गोल्डेन कलर कर रही हूँ, जहां भी कार्विंग है, वहां पे मैं गोल्डेन कलर को एड कर रही हूँ, देखिए कितना सुन्दर लग रहा है, एक एक करके सारे जगह को हम कलर कर लेंगे, जितने भी कार्विंग पोर्षन है, उस पे मैं क बना लिया है अब जो portion बाकी बचा हुआ है उसे मैं इस तरीके से color कर रही हूँ उपर के portion को मैं golden color से cover कर रही हूँ ये टोकरी हमारी बन कर तयार है अब इसमें fruit रखकर serve करेंगे हम बहुत ही प्यारी टोकरी बनी है हमारी आप भी इसे अपने घर में बना सकते हैं और बहुत ही इजी है बनाना जैसा कि आप लोगों ने देखा है ये खूबसूरत भी बहुत है और बनाना भी बहुत इजी है तो आप भी इसे अपने घर में ट्राइ कीजिए थैंक्यू